नमस्कार, मैं राजपुरोहित मधुर जी, आप देख रहे हैं astro Tak. बहुत पवित्र पर्व आ रहा है, पांच दिवसीय अनुष्ठान यानी धन त्रयोदशी से लेकर के और भैया दूज तक, इसी बीच में बड़े-बड़े महान पर्व आ रहे हैं। और एक पर्व ऐसा आ रहा है जो देवताओं के अभिमान को, घमंड को खत्म करके, देवराज इंद्र के घमंड को खत्म करके साक्षात बाल रूप में कन्हैया ने जिनको एक कनिष्ठिका उंगली पर धारण कर लिया था, एक ऐसा पर्व आ रहा है जिसका नाम है गोवर्धन पूजा। गोवर्धन पूजा अन्नकूट का यह पवित्र पर्व कब मनाया जाएगा, पहले संदेह भरी बातों से हम निपट लेते हैं। यह वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। संदेह क्या हो रहा है, एक नवंबर को मनाना है या दो नवंबर को मनाना है? तो जब दीपावली इकतीस तारीख को आप मना रहे हैं और एक नवंबर की शाम तक अमावस्या मिल रही है तो प्रतिपदा में ही अन्नकूट मनाया जाता है। तो ऐसे में यह एक तारीख को ना मना करके दो तारीख को मनाई जाएगी, क्योंकि एक तारीख के दिन में पूरी दिन अमावस्या है। तो आप उस दिन प्रतिपदा तिथि बहुत ही कम समय में यानी सूर्यास्त के समय मिल रही है, तो आपको बिल्कुल नहीं मनाना, क्योंकि सूर्य की उपस्थिति में यह पर्व मनाया जाता है। दूसरा, ये एक नवंबर की शाम छह बजकर के सोलह मिनट से लेकर के दो नवंबर को रात्रि में आठ बजकर के इक्कीस मिनट पर यह तिथि समाप्त हो रही है। और आठ बजकर के इक्कीस मिनट पर जब यह तिथि दो नवंबर को समाप्त होगी तो स्वाभाविक है कि दो नवंबर को ही अन्नकूट गोवर्धन पूजा मनाया जाएगा। अब पूरे दिन तिथि होने के नाते आप इस पर्व को बहुत हर्षोल्लास से मनाएंगे। सूर्य और चंद्रमा जिस तिथि को दोनों रूप से स्पर्श कर रहे हों वह तिथि अपने आप में पूर्ण पाई जाती है। लेकिन तमाम प्रकार की मानसिक भ्रांतियां और आजकल का फेसबुक, व्हाट्सएप ज्ञान, रील्स का ज्ञान लोगों को तमाम अवसादों से भर दे रहा है। इसलिए थोड़ा आप लोगों को बचना चाहिए और शास्त्र सम्मत बातें जो विद्वानों के मुख से कही जाएं, सुनी जाएं, जो बताई जाएं, उसी को फॉलो करके अपने जीवन में धर्म को धारण करना चाहिए। अब आपको बता दें कि पूजा का मुहूर्त क्या होगा गोवर्धन पर्व पूजन के। शाम को छह बजकर के तीस मिनट से लेकर के रात्रि में आठ बजकर के पैंतालीस मिनट तक दो घंटे पैंतालीस मिनट का यह गोवर्धन पूजा का सुंदर मुहूर्त है। छप्पन भोग लगते हैं। छप्पन भोग में अष्टयाम भगवान कृष्ण की पूजा होती है। गोवर्धन पर्वत के पीछे का रहस्य क्या है, यह पर्व क्यों मनाया जाता है? देवराज इंद्र को बहुत घमंड हो गया और ब्रजवासी गोपगण ऐसे थे कि लाला ग्वाला के साथ सब खेल रहे थे और लाला ने ग्वालों को समझाया कि इस बार हम गोवर्धन की पूजा करेंगे, हम राजा इंद्र की पूजा नहीं करेंगे। देवराज इंद्र नाराज हो गए अब जब आए देखे कि गोपगणों ने, ग्वालों ने, साक्षात कन्हैया ने मिल करके गोवर्धन की पूजा सब लोग कर रहे हैं, तो देवराज इंद्र का यह अभिमान क्या किया, उन्होंने जल तूफान, जल वृष्टि इतनी ला दी कि हर जगह जल ही जल हो गया। ऐसे में गोपगण बहुत परेशान हो गए, ब्रजवासी बहुत परेशान हो गए। भगवान कृष्ण उन गोपगणों की गोवर्धन पर्वत को अपने एक उंगली पर धारण करके संपूर्ण ब्रजवासियों की उस समय रक्षा की थी। तो आप समझिए कि कृष्ण ऐसे हैं जो समस्त घमंड को, दंभ को, जैसे कौरवों की सभा में साक्षात द्रौपदी की लज्जा जा रही थी, उन कौरवों के घमंड को तोड़ने के लिए, द्रौपदी की लाज को बचाने के लिए भगवान कृष्ण आ गए थे। तो इसलिए भगवान कृष्ण का यह पावन पवित्र पर्व, गोवर्धन का पावन पवित्र पर्व आपके लिए कितना बेहतर साबित हो, इसके लिए आप 2 नवंबर को यह पर्व मनाएंगे। 2 नवंबर को यह पर्व अब किस विधि से मनाना है यह भी आपको बता दें। पहली बात तो ये, गाय के शुद्ध गोबर से आप अपने आंगन को सुंदर से लिपाई करें। लिपाई साफ सफाई करने के बाद अगर फर्श है तो फर्श पे भी गाय के गोबर से ही गोवर्धन के स्वरूप को बनाया जाएगा। तमाम लोग हैं उनके स्वरूप को बनाते हैं, मूर्ति का आकार बनाते हैं। कुछ लोग हैं जो चट्टान अर्थात पहाड़ जैसे, पर्वत जैसी स्थिति में उसे बनाते हैं, उस क्रिया को करते हैं। अब आपको बता दें कि अपने घर को शुद्ध गंगा जल से साफ करें। साफ करने के साथ साथ स्वयं अपने आप को भी पवित्र करें, बंधनवार लगाएं। बंधनवार लगाने के बाद जैसे जैसे सूर्य मध्याह्न स्थिति में जाए वहीं से आप गोवर्धन को बनाना शुरू करें। गाय के गोबर से यह गोवर्धन बनेगा। सुंदर प्रतिमाओं को बनाएं, गाय के सुंदर चित्रों को बना सकते हैं, सुंदर सी प्रतिमा को बना सकते हैं, साथ ही साथ बछड़ों की प्रतिमा को बना सकते हैं, अन्य ब्रज गो ब्रज गोप गणों की भी प्रतिमा को आप गोबर से ही बना सकते हैं या किसी प्रतिमा को रख करके पूजन कर सकते हैं। अब आपको बताएं कि पूजन की विधि क्या है। सामान्य जल से स्नान कराएं, गंगा जल से स्नान कराना है। स्नान कराने के साथ बंधनवार लगाना है, पुष्प पुष्प मालिका से चारों तरफ सजाना है। सजाने के साथ साथ क्या होगा, दूध दही घी मधु शक्कर पंचामृत से स्नान कराना है और शुद्ध जल से स्नान कराना है। फिर वस्त्र में सुंदर सी साड़ी यानी कि जो धोती होती है, और धोती आज के दिन तो किसी भी प्रकार का रंग का आज आज वस्त्र आप चढ़ा सकते हैं गोवर्धन को, और जितना ज्यादा अच्छा होगा, गाढ़े रंग में होगा, उतना ही शुभता का प्रतीक होगा। तो ऐसे में गाढ़े रंग के वस्त्रों को आप जो है गोवर्धन भगवान को, भगवान कृष्ण को समर्पित करें। आज के दिन यज्ञोपवीत जरूर चढ़ाइएगा। यज्ञोपवीत क्यों चढ़ाना है? क्योंकि गोवर्धन को जब आप पूजन में धारण कर रहे हैं तो गाय की पूजा, स्त्री की पूजा, यमुना की पूजा, गंगा की पूजा, गायत्री की पूजा, वेद की पूजा, भगवान कृष्ण की पूजा, श्रीमद् भगवत गीता की पूजा, यह यहाँ से निकल करके आता है पुरुषत्व को स्थापित करने वाला। और यज्ञोपवीत जब आप चढ़ाएंगे तो आपके अंदर वास्तव में पुरुषत्व स्थापित होगा, जो समाज के लिए, आपके घर के लिए, आपके परिवार के लिए और राष्ट्र के लिए वह हितकर साबित होगा। पूजन के क्रम में रोली का टीका लगाएं, अक्षत, पुष्प, पीले फूल की माला, गेंदे की फूल की माला चढ़ाएंगे तो और सर्वोत्तम होगा। साथ ही साथ सिंदूर अवश्य चढ़ाएं, अबीर गुलाल से सुंदर रोली से अलंकृत करें। इसके बाद सुगंधित इत्र, सुगंधित इत्र, सुगंधित तेल चढ़ाने के बाद धूप, दीप, नैवेद्य। दीपक कितने जलाने हैं? दीपक आपको 16 दीप जलाने हैं भगवान गोवर्धन की पूजा में। क्यों? 4 प्रहर होते हैं, प्रत्येक प्रहर का एक 4 दीपक, तो 4 चौक 16, 16 दीपक आप जला करके गोवर्धन भगवान को प्रणाम करें, उन्हें प्रसन्न करें। घी का दीपक जलेगा। साथ ही साथ आप नैवेद्य में आज के दिन गोवर्धन को प्रसन्न करने के लिए 56 प्रकार के भोगों को लगाएं। अष्टयाम पूजा में भगवान कृष्ण जब, अ, साक्षात गोवर्धन को लेकर के खड़े थे तो अन्नकूट में वहां उस समय हरे साग सब्जियों से ही अन्नकूट को तैयार किया गया, जो भगवान को समर्पित होता है, गोवर्धन को समर्पित होता है, क्योंकि प्रत्येक जगह पर जल ही जल हो गया था। लेकिन इंद्र के अभिमान को तोड़ने के लिए भगवान ने स्वयं निर्णय लिया और इंद्र स्वयं आकर के भगवान से माफी भी मांगते हैं। तो वह परंपरा, वह द्वापर की परंपरा आज भी है कि आज इस दीपावली के पवित्र पर्व पर, त्रेता से दीपावली के पर्व में यह साक्षात प्रतिपदा तिथि को गोवर्धन पूजा मनाया जाता है। गोवर्धन पूजा अनिवार्य है। आज के दिन कन्या का पूजा, स्त्री का पूजा भी अनिवार्य है गोपी के रूप में। जो व्यक्ति आज के दिन गाय को प्रणाम करता है, गाय का पूजन करता है, गौमूत्र का पान करता है, वह अनंत यानी कि कम से कम ज्यादा से ज्यादा आप कई रोगों से मुक्त हो जाते हैं। तो इसलिए आज के दिन गाय को अवश्य ही प्रणाम करें। पूजन के साथ साथ अब आपको अंतिम स्थिति में क्या करना है, गोवर्धन महाराज की कथा सुने, ब्राह्मणों से, वैदिक विद्वानों से पूजन कराने के बाद यज्ञ आहुति दें। यज्ञ आहुति के बाद जल, साधारण जल, गंगा जल और गाय का कच्चा दूध, यह सम एक मिश्रण करते हुए 7 बार सपरिवार सहित, सपरिकर सहित परिक्रमा लगाएं। परिक्रमा लगाने के साथ साथ आपको एक मंत्र पढ़ना है, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेव, हरे मुरारे मधुकैटभारे, निराश्रयन् माम जगदीश रक्ष।
यह महामंत्र पढ़ते हुए आप भगवान कृष्ण नाम का संकीर्तन करें और सात बार परिक्रमा सपरिवार सहित लगाएं। फिर वह जल उठा करके तुलसी माँ के पास आप चढ़ा दें या किसी स्वच्छ गमले में या सुदूर एक स्वच्छ पवित्र जगह पर ले जा करके चढ़ा दें। अब सुंदर घी का दीपक जला करके आरती करें। आरती भगवान कृष्ण की भी होगी, गिरिराज की भी होगी। आरती करने के बाद आप प्रसाद बांटें, पूरे घर में आरती को दिखाएं आदि आदि जो भी यज्ञ कार्य आपके हैं उन सब को संपन्न करने के साथ साथ अपने घर के दरवाजे पर मुख्य रूप से बंधनवार भी लगाना है। यह एक सामान्य व्यक्ति के लिए यह पूजन का क्रम है जिसे आप कम सामग्रियों में, कम भाव में परमात्मा को अधिक खुश कर सकते हैं। इस वीडियो में दी गई जानकारी को आप फॉलो करें, सनातन धर्म की मर्यादा का निर्वहन करें, सदैव गंगा गौ गायत्री की रक्षा करें। साथ ही साथ अगर आपको कोई बात समझ में ना आई हो तो कमेंट बॉक्स में आप प्रश्न पूछ सकते हैं। हमारे साथ astro tak पर बने रहें ऐसी ही वीडियो, ऐसी ही जानकारी को प्राप्त करने के लिए। नमस्कार।
अगर आप मुझसे जुड़ करके अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी समस्याओं को ज्योतिष के माध्यम से सुलझाया जाए, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं astro tak पर।